हलो फ्रेंड मैं आपका गार्नर दोस्त आपका फिर एक बार वैलकम करता हूँ अपने गार्निंग बॉय यूटूब चैनल पर उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे अच्छे चे कमें बीजी होंगे आज हम बात करने वाले हैं रोज मोस प्लांट पर दोस्तों ये बहुत ही एक हाड़ी प्लांट है ये देखिए मैंने इधर अपने तोरी की बेल भी लगा रखी है और इधर देखिए चमपा का प्लांट है तो दोस्तों बात तो हम फिलाल अपने इस प्लांट पर ही कर रहे है जिसे रोज मोस या टेन ओक लॉक भी कहते हैं कहीं कहीं इसको दस बजिया भी बोला जाता है इसके कई नाम है दोस्तो यह एक ऐसा प्लांट है जो इसमें जब फ्लावर आने सुरू होते हैं तो फ्लावरों की भरमार हो जाती है दोस्तो यह एक प्लांट है यह प्लांट जो आप देख रहे हैं यह सिंगल पैटल का प्लांट है तो दोस्तो यह ऐसा एक प्लांट है जैसे आप कोई भी लगा सकते हैं इसको आई थिंग अगर इसके बच्चे इसकी कटिंग भी तोड़के लगा दें तो वो भी चल जाती है तो दोस्तो ये प्लांट देखिए इस पे फ्लावर बड़ा रखी हैं बहुत सारी दोस्तो अभी मैं वीडियो सुबे बना रहा हूँ इसलिए कोई फूल खिला हुआ नहीं है जैसे ही घड़ी में दस बसते हैं वैसे इस पे फूल खिलना सुरू हो जाते हैं दोस्तो दोस्तो काफी एक ग्रीन प्लांट है अगर आप के पास टाइम नहीं है आप गार्निंग के सौकिंग है तो आप इसको लाके लगा सकते हैं दोस्तो इसकी एक ब्रांट में कई-कई बड़े आ जाती हैं और दोस्तो इसकी केर भी बहुत आसान है आप इसको महीने में एक पार कमपोस्ट दे सकते हैं या कोई भी खाद इसको दे सकते हैं दोस्तो ये ज्याधा इस पे आपको ध्यान नहीं देना है यह ऐसा एक प्लांट हाड़ी प्लांट है जो इसे अपने हाल पे छोड़ दो तो भी यह बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता रहता है तो दोस्तो यह मैं लेकर आया था नर्सरी से यह नर्सरी में आपको 10 रुपीज का प्लांट मिल जाएगा और आप अगर इसका एक प्लांट भी लाके लगा दें तो आप अपनी पूरी छट पे इस प्लांट के भर सकते हैं दोस्तो इस प्लांट के अगर हम छोटी से छोटी कटिंग लगाएं तो वो भी असानी से चल जाती है दोस्तो इस प्लांट की एक और खासियत है कि यह बरस बहुत ही ज़्यादा फूल देता है देखिए मैं एक कटिंग लाया था मात्र और मैंने इतनी सारी कटिंग बना ली है दोस्तों मेरे छट पे ये सारी जगे मैंने छोटे-छोटे डबो में लगा रखा है दोस्तों जब ये एक साथ फ्लावरिंग करता है तो बहुत ही देखन में अच्छा लगता है प्लाट तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर लें और अगर मेरी आने वाली वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करें फिर मिलेंगे एक नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई